टू के इलस्ट्रेशन के बाद अभी टाइप थ्री के इलस्ट्रेशन में आ जाते हैं, ठीक है। तो अब जैसे टाइप थ्री का इलस्ट्रेशन जो है ये एक अच्छा इलस्ट्रेशन तुम इसे कह सकते हो। यहाँ से हम लोगों का वो पार्ट शुरू होगा जो नाइन्थ स्टेट में आपने नहीं किया है। वैसे तो ये नाइन्थ स्टेट के प्रॉब्लम सेट में ये क्वेश्चन था, मैंने करवाया भी था, लेकिन फिर भी इस चीज़ को अब हम लोग ऐसा सीखेंगे करके कि यहाँ से इसकी शुरुआत हो रही है, ठीक है। टाइप थ्री का जो इलस्ट्रेशन है इसमें तुम्हें कैसा दिखेगा, Linear Equations मतलब कुछ इस फॉर्मेट की दिखेंगी। देखो ये one upon two x minus one upon y equal to minus one, ये आपको एक पेयर दिया है और दूसरा जोड़ीदार इसका दिया है one upon x plus one upon two y equal to eight. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, हम मैंने अभी linear equation in two variable का एक बेसिक वाला वीडियो डाला था, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है ना। उस इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में मैंने स्टार्टिंग में तुम्हें बताया था कि how to identify the given equation is either a linear equation in two variable और नॉट। तो तुम ध्यान से उस वीडियो को अगर देखे हो, कॉपी में सवाल नोट डाउन किए हो, तो आखिरी के जो चार थे उस इलस्ट्रेशंस में वो नो नो आए थे बराबर। तो उनमें से ना एक देखो इस पैटर्न का भी था। मैंने क्या कहा था कि देखो यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं, एक वेरिएबल है एक्स, एक वेरिएबल है वाई, ठीक है। तो दोनों वेरिएबल में टू वेरिएबल्स तो आ गए, साथ ही साथ में x की पावर कुछ नहीं है मतलब वन है, y की पावर कुछ नहीं है मतलब वन है, मतलब linear equation in two variable तो है। लेकिन इसको मैंने तुम्हें कहा था करके कि इसको हम लोग linear equation in two variable नहीं कहते, क्योंकि जब तुम क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स वाई वाला पैटर्न क्रिएट होगा। जिनको इंट्रोडक्शन वाला वीडियो जिन्होंने देखा है ध्यान से, उन्हें याद है मेरी एक एक बातचीत, उन्हें अभी ये स्टेटमेंट समझ में आ रहा होगा, ठीक है, कि यहाँ पे एक एक्स वाई वाला पैटर्न क्रिएट होता है और एक्स वाई वाले पैटर्न में डिग्री वन नहीं आती है बल्कि डिग्री बराबर कितनी आती है, two. So these type of equation जिनमें आपका वेरिएबल न्यूमरेटर के बदले वेरिएबल तुम्हारे डिनोमिनेटर में है, ठीक है, तो ये चीज़ सॉल्व नहीं हो सकती। ये linear equation in two variable नहीं है। अगर ये linear equation in two variable ही नहीं है, so how we can solve them simultaneously. तो इनको देखो सॉल्व करने का एक तरीका होता है। तरीका तुम्हारा कुछ इस प्रकार से है कि सबसे पहले तो जो डिनोमिनेटर में है, कौन सा वेरिएबल आपके डिनोमिनेटर में है, एक्स, तो हम लोग ना उसको लेट कर लेते हैं कि let one upon x equal to a. मैंने ए और बी मेरे ये दो पसंदीदा वेरिएबल्स हैं, या फिर पी क्यू या फिर एम एन, तुम चाहो तो कुछ और भी ले सकते हो। एंड वन अपॉन वाई को हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं हमारा बी। तो अब तुम इस इक्वेशन को ऑब्जर्व करो, इस इक्वेशन में जो ये वन अपॉन एक्स है, ये वन अपॉन एक्स वाला जो ये फॉर्मेट है, ठीक है, ये वन अपॉन एक्स, इस वन अपॉन एक्स की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, ए। तो मैंने इस वन अपॉन एक्स की जगह लिख दिया ए, तो तुम्हारी इक्वेशन वन कन्वर्ट हो गई किसमें, ए में। और नीचे में टू है ना, तो उस टू को नीचे ही रहने देना। मैंने कई बार ऐसे लोगों को मिस्टेक करते हुए देखा है, वो टू को ऊपर ले जाते हैं। अरे टू को ऊपर नहीं लेके जाना है, ठीक है, जो नंबर जहाँ है उसको वहीं रखना। अगर डिनोमिनेटर में है तो डिनोमिनेटर में, अगर न्यूमरेटर में है तो न्यूमरेटर में, ओके। अच्छा, सेकेंडरी थिंग, एक और गलती लोग करते हैं, सिर्फ वेरिएबल को एक्स मानना है, ठीक है, जो दोनों में सेम पार्ट हो, जैसे कि यहाँ पे वन अपॉन एक्स है, इसके पास भी वन अपॉन एक्स है, तो दोनों में कॉमन क्या है, वन अपॉन एक्स कॉमन है ना, तो वन अपॉन एक्स को ए मानना है। और जो तुम लेट करोगे वो दोनों इक्वेशन का लेट है, ऐसा नहीं कि इक्वेशन वन के लिए अलग लेट और इक्वेशन नंबर टू के लिए अलग लेट। मैंने ये भी चीज़ देखी है कि लोग ये करते हैं कि let one upon two x equal to a, तो ये वाली हरकत नहीं, जो दोनों इक्वेशंस में सेम है उसे लेट करेंगे, ओके। तो यहाँ पे आ गया a by two minus one upon y को हम कहते हैं बी, तो यहाँ पे आएगा b equal to minus one. अब तुम जानते हो कि मैंने पहले ही बताया है पार्ट वन में कि इस तरीके से डिनोमिनेटर में हम चीज़ों को नहीं रखेंगे, उसको सॉल्व करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो a minus two b upon में two equal to minus one, two वहाँ पे मल्टीप्लाई में गया तो a minus two b equal to यहाँ से कितना आ गया, माइनस टू, ठीक है। ये आ गया आपके पास, ये इक्वेशन को मैंने कन्वर्ट कर लिया। सिमिलरली जो तुम्हारे पास इक्वेशन नंबर टू है उसको भी तुम कन्वर्ट कर लो। मैं आजू बाजू में कन्वर्ट कर रही हूँ, तुम आजू बाजू में कन्वर्ट नहीं करोगे, तुम एक के नीचे एक लिखोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लिखोगे कि इक्वेशन नंबर वन बिकम्स, ऐसा लिख देना, ठीक है, देयरफॉर। और अभी मैं इक्वेशन नंबर टू को कन्वर्ट कर रही हूँ तो यहाँ पे अपन लिख देंगे therefore equation number two becomes करके। लेकिन मैं आजू बाजू में पार्टीशन देके कर रही हूँ, तुम पार्टीशन देकर नहीं करोगे, तुम एक के नीचे एक करोगे, ठीक है, खिचड़ी नहीं मचाना। तो वन अपॉन एक्स की जगह कितना आ गया ए, फिर बीच में प्लस का साइन, वन अपॉन वाई की जगह बी, लेकिन टू नीचे में है, तो इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिचुएशन पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो गई two a plus b upon two equal to sixteen, फिर ये आ गया आपका two a plus b equal to thirty two. अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे ऑलरेडी एट है, तो अभी अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये वाली चीज़ हो जाएगी तुम लोगों की सिक्सटीन, ठीक है। अब ये दो इक्वेशंस तुम्हारे हाथ में आ गई, अब तुम्हारी मर्जी, तुम्हें इन्हें एलिमिनेशन से सॉल्व करना है तो तुम इन्हें एलिमिनेशन से सॉल्व करो, सब्सटीट्यूशन से करना है सब्सटीट्यूशन से करो, सब तुम्हारी चॉइस है, ओके। तो इन्हें सॉल्व करते हैं। लेट्स से मेरे को तो एलिमिनेशन पसंद है तो मैं एलिमिनेशन से ही करती हूँ। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बी के आगे कुछ नहीं है यानी कि वन, और यहाँ पे बी के आगे टू है, सेम नहीं है, तो अभी मेरे को सेम बनाना है, तो सेम बनाने के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इक्वेशन नंबर फोर को मैंने एक काम किया, कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से। तो जब मैं इक्वेशन नंबर फोर को मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो इक्वेशन नंबर थ्री को कुछ नहीं करना है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू ज़ा वो फोर ए हो जाएगा, वहाँ पे प्लस टू बी आ जाएगा, इक्वल टू वहाँ थर्टी टू आ गया, ठीक है। तो पूरे जितने भी वहाँ नंबर्स है ना सबसे मल्टीप्लाई करना होता है, कई बार हम भूल जाते हैं तो जिससे आंसर गलत आता है। ये बन गई इक्वेशन नंबर पाँच। तो अब इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर पाँच को सॉल्व करना है। तो देखो इक्वेशन नंबर थ्री में जो टू बी है उसके आगे की साइन नेगेटिव है और इक्वेशन नंबर पाँच में जो टू बी है उसके सामने की साइन पॉजिटिव है। तो दोनों इक्वेशंस को तुम्हें सिंपली क्या करना है, ऐड करना है। तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, equation three plus equation number five, addition दे देते हैं इनको। तो ये क्या हो गया, A minus two B equal to minus two और यहाँ पे four A plus two B equal to thirty two. Equations add कर रहे हैं, साइन चेंज हम नहीं करेंगे। तो ये वाला पार्ट कैंसिल हो गया, इसके आगे कुछ नहीं मतलब वन, तो ये हो गया फाइव ए, ठीक है। यहाँ पे आ गया फाइव ए और यहाँ पे अगर ऐड करोगे आ गया थर्टी, सो ए की वैल्यू यहाँ से निकल कर आ गई तुम्हारे पास सिक्स, ठीक है। तो A comes out to be six, ये ऐसा। अब ए की वैल्यू मिल चुकी है तो अब किसी भी जगह पे पुट कर दो तो बी की वैल्यू आ जाएगी। मान लेते हैं मैंने इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर दिया ए की वैल्यू, तो वहाँ पे हमें ऐसा लिखना पड़ेगा put A equal to six in equation number three. तो इक्वेशन नंबर थ्री कौन है, इक्वेशन नंबर थ्री है A minus two B equal to minus two. A की जगह six minus two B equal to minus two, फिर प्लस सिक्स है वहाँ जाके वो बन जाएगा माइनस सिक्स। तो इस तरीके से minus two B minus eight, minus minus sign cut गया, बी के साथ वो डिवाइड में आ गया तो बी की वैल्यू आ गई फोर। अब तुम ध्यान देना, हमें इसी स्टेप में अपना आंसर नहीं छोड़ देना है कि मैंने ए निकाल लिया, मैंने बी निकाल लिया, अब बात खत्म। अब हम लोगों को, क्योंकि क्वेश्चन में जो ओरिजिनल वेरिएबल्स दिए थे वो original variables X and Y दिए थे, ठीक है। हम लोगों ने तो क्या ले लिया उसको, ए और बी लेके सॉल्व किया है ना। ए और बी तो हमें ढूँढने को ही नहीं बोला था, ढूँढने को तो हमें जो बोला गया था वो चीज़ क्या थी, आपका एक्स और वाई था, बराबर। तो एक्स और वाई ढूंढ कर दिखाओ, कैसे ढूंढेंगे, क्योंकि हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही लेट किया है कि हमें पता है ये बात कि आपका जो x होता है, ठीक है, वन अपॉन एक्स, उसको हमने क्या लेट किया है, a। अभी मेरे पास x तो नहीं है बट मेरे पास a आ गया, कितना आ गया, सिक्स। तो तुम बताओ यहाँ से अगर मैं इसका इन्वर्टेंडो कर दूँ, याद आया इन्वर्टेंडो, या फिर रेसिप्रोकल कर दूँ, तो x ऊपर पहुँच जाएगा और ये चीज़ ऐसे में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये देखो आ गई x की वैल्यू, ठीक है। वैसे ही वन अपॉन वाई क्या होता है, b। मेरे पास y की वैल्यू तो नहीं है बट b की वैल्यू है, तो वहाँ पुट कर दिया। अगेन रेसिप्रोकल कर दोगे तो y ऊपर और b की फोर नीचे तो इस तरीके से x और y की वैल्यू आ गई। लास्ट लाइन तुम लिख लेना। ठीक है तो इस तरीके से रेसिप्रोकल वाले पैटर्न के आपको एक सवाल वहाँ पे दिख सकते हैं। तो रेसिप्रोकल पैटर्न के सवाल किस तरीके से सॉल्व करने हैं, इसमें कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए करके बहुत ही सिंपल है। बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की नीड रहेगी। अगर प्रैक्टिस तो देखो मैथ्स को रिक्वायर्ड ही रहता है। ठीक है, मैं एक और इलस्ट्रेशन इसका लेकर दिखाती हूँ ताकि तुम्हें चीज़ें और अच्छे से समझ में आए। जैसे कि यहाँ पे मैंने क्वेश्चन दिया है two upon x plus two upon three y equal to one upon six okay और नेक्स्ट इक्वेशन इसको मैं दे देती हूँ वन। तुम ऐसा स्टार्टिंग में लिखोगे कि गिवन Simultaneous Equations आर करके, ओके फिर नेक्स्ट आपको दिया हुआ है three upon x plus two upon y equal to कितना? ज़ीरो। ये है तुम लोगों के पास इक्वेशन नंबर टू। अभी क्या करना है इसको आपको, ये दिख रहा है कि एक्स और वाई डिनोमिनेटर में है, तो डिनोमिनेटर में अगर वेरिएबल आ जाए तो सॉल्व तो करना ही नहीं है। क्या न्यूमरेटर में लेकर जाएँगे क्या? कई बार लोगों के दिमाग में ये भी आता है। तो देखो अगर तुम इसको न्यूमरेटर में ले गए तो थोड़ा सा इंडाइसिस का अगर मैं नियम लगाऊँ तो ये टू एक्स की पावर माइनस वन बन जाएगा। और लीनियर इक्वेशन किसे कहते हैं? जिसकी पावर प्लस वन हो, ना कि माइनस वन, बराबर। तो ये पॉलिनोमियल ही नहीं रहेगा। थोड़ा सा भी अगर नाइन्थ क्लास पढ़े हो या याद भी है तो याद होनी चाहिए कि हाउ टू आइडेंटिफाई पॉलिनोमियल्स, तो फिर तो ये पॉलिनोमियल ही नहीं रहेगा। तो इसीलिए हम x को ऊपर नहीं लेके जा सकते, हमें लेट करके ही सवाल को करना पड़ेगा, ओके। तो अभी लेट हम क्या करेंगे, अगेन दिख रहा है कि डिनोमिनेटर में x है, सो हमने लेट क्या किया, let one upon x equal to a, and आपका डिनोमिनेटर में देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में थ्री वाई है, यहाँ पे y है, तो लेट तुम थ्री वाई को नहीं कर लोगे, लेट तुम y को ही करोगे कि let one upon y equal to कितना b। अब देखो इक्वेशन नंबर वन आपकी क्या बन गई है, वो वाली चीज़ चेक कर लेते हैं हम लोग कि देखो टू ऊपर है तो टू ऊपर ही रहेगा और वन अपॉन नीचे का एक्स हट गया, उसकी जगह आ गया ए, और ए नीचे नहीं लिख देना, ए ऊपर लिखना है। अगर ए को भी नीचे लिख दोगे तो मतलब ही क्या रेट करने का, ठीक है। प्लस फिर क्या रहेगा टू अपॉन थ्री और y की जगह b equal to one upon six. अब ये बात तो पता है कि इस तरीके से फ्रैक्शन में चीज़ें नहीं छोड़नी है, उसको सिंप्लीफाई करके लिखना है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो कितना हो गया six a plus two b upon में three equal to one by six. Three divide में है, वहां जाके ये चीज़ क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई में हो गया one by six into three. देखो कटता है थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, लेकिन कटने के बाद भी तुम ये चीज़ देखो कि ये चीज़ स्टिल कैसी है आप लोगों के पास, ये वाली चीज़ अगेन ऐसे फॉर्मेट में, मतलब वन बाई टू लिखा हुआ है। अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तो अब क्या करते हैं, तुम चाहो तो इसी स्टेप पे रोक सकते हो, चलो रोक ही देते हैं, फालतू के क्यों उसको ज़बरदस्ती के और मल्टीप्लाई करना। ये मैंने बना ली एक equation, let this be equation number three.
अब आ जाते हैं इक्वेशन नंबर टू के साथ क्या हुआ। इक्वेशन नंबर टू हमारी किस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गई, ठीक है? तो देखो इक्वेशन नंबर टू में था थ्री अपॉन एक्स, तो थ्री वैसे ही a plus two upon y यानी कि two b equal to zero. ये तो एकदम ही प्यारी इक्वेशन है, इसको तो सॉल्व करने की नीड नहीं है, एकदम सिंप्लीफाइड है। तो ये बन गया तुम्हारा इक्वेशन नंबर फोर। मैं आजू बाजू लिख रही हूँ, तुम्हें एक के नीचे एक लिखना है। आपके पास बोर्ड एग्जाम में कोई सप्लीमेंट्स के लिए तुम्हें मना नहीं करेगा, इवन अभी भी मुझे कोई नहीं कर रहा है, सिर्फ क्योंकि मुझे बार बार स्क्रॉल करके ऊपर की इक्वेशन व्यू करनी पड़ती है ना कि मैंने क्या क्वेश्चन लिखा है। इस प्रॉब्लम से बचने के लिए मैं ये वाला काम कर रही हूँ, ठीक है? और कोई मेरे को दिक्कत नहीं है, ऐसा भी नहीं कि मुझे भी यहाँ पे पेजेस बचाने हैं, ओके ठीक है। अब देखो जरा, क्या इन इक्वेशंस को हम लोग ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं क्या? तो बहुत खुशनसीबी की बात है कि हाँ, बिना मल्टीप्लाई किए ये इक्वेशंस सॉल्व की जा सकती हैं, क्योंकि इक्वेशन नंबर थ्री में बी के आगे टू लिखा है और इक्वेशन नंबर फोर में भी बी के आगे टू लिखा है, बट उनके साइन सेम है, दोनों के आगे प्लस है। तो जब साइन सेम होता है तो हम लोग क्या करते हैं, एग्जैक्टली we do subtraction. तो यहाँ पे हम इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो equation three minus equation four. मैं यहाँ पर ये चीज़ ऐसे लिख रही हूँ, तुम उसको स्टेटमेंट बना के लिखोगे कि subtracting equation three from four type, ठीक है। अगर ऐसा नहीं लिखोगे तो जो तुम्हारा जनरल स्कूल है उसमें तो स्पेशली मार्क्स काट देते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ पे ध्यान रखना, फालतू फालतू चीज़ों में उनको मार्क्स काटने में बहुत इंटरेस्ट आता है, क्योंकि कंसेप्ट में उनकी कोई बातचीत नहीं रहती। तो देखो ये क्या हो जाएगा, six a plus two b equal to one by two, और यहाँ पे आएगा three a plus two b equal to zero. We subtraction करें तो सब्ट्रैक्शन की साइन, फिर उसके बाद मुझे साइन चेंज करनी होगी। तो साइन चेंज करते वक्त देखो यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ माइनस आ जाएगा, है ना। ये वाला पार्ट तो गया, अब जो चीज़ बची मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, सिक्स ए में से थ्री ए गया, कितना बचा three a. One by two में से जीरो जाएगा तो ये वन बाई टू ही बचेगी। अब यहाँ पे जो ये थ्री है वहाँ जाके वो डिवाइड में हो जाएगा, है ना, तो डिवाइड थ्री। अब बचपन में ये चीज़ सीखी है, डिवाइड करते वक्त ये ऐसा कर देते हैं, डिवाइड को मल्टीप्लाई में किया और थ्री बाय वन को वन बाई थ्री किया, तो यहाँ से ए की वैल्यू आ गई वन बाई सिक्स फाइनली। अब ए की वैल्यू तो आ गई है, बी की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी, कहीं भी पुट कर दो। लेट से मैंने ए की value put a equal to one by six put किया इक्वेशन नंबर आपके फोर में। क्यों इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर रही हूँ, क्योंकि इक्वल टू वहाँ जीरो है, थोड़ी कम कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी ना, ठीक है। तो फिर क्या हो जाएगा, three a plus two b equal to zero, a की जगह मैंने डाल दिया one by six plus two b equal to zero. So ये वाली चीज़ हो जाएगी, देखो थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा one by two equal to plus two b वहाँ लेके गई मैं तो माइनस टू बी, फिर अगेन यहाँ पे जो ये चीज़ है ये डिवाइड में आ जाएगा माइनस टू, फिर इस तरीके से डिवाइड का मल्टीप्लाई और ये रेसिप्रोकल मैंने ऐसा करके लिख दिया। सो, यहाँ से b की वैल्यू कितनी आई? Minus one by four minus sign ऊपर लिख देंगे। तो a मिल गया b मिल गया बट हमारा एम a और b ढूंढना तो था नहीं। हम लोगों को तो original variable x and y ढूँढने थे। तो अब हमें पता है ठीक है we know that कि जो आपका x है वो आपका क्या है आ, उसका रेसिप्रोकल है राइट तो हमें ये बात पता है कि आपका one upon x equal to a है। एक्स तो मुझे पता नहीं है बट ए मुझे पता है। ए कितना है? चेक करो वन बाई सिक्स तो ए की जगह लिखा वन बाई सिक्स एक बार अगर उल्टा कर दोगे ना, यहाँ कुछ नहीं है। अगर एक बार उल्टा कर दोगे तो x ऊपर सिक्स ऊपर तो x की वैल्यू आ गई सिक्स वैसे ही one upon y equal to कितना दिया हुआ है? बी तो यहाँ पे अगर उल्टा कर दोगे तो ये वाली चीज़ देखो कैसी हो जाएगी? Y की वैल्यू आएगी माइनस फोर माइनस हमेशा ऊपर देना। तो इस तरीके से मैंने x भी निकाल लिया और इस तरीके से हम लोगों ने y भी कैलकुलेट कर लिया, ठीक है? तो समझ रहे हो कि किस तरीके से सवाल को सॉल्व करना है। एक इलस्ट्रेशन मैं और ले लेती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा अलग है। जैसे दिया हुआ है four x plus six upon y equal to fifteen और six x minus eight upon y equal to fourteen. अब तुम्हें लगेगा कि ये सवाल को मैंने ऐसा क्यों कहा कि ये थोड़ा सा अलग है, वो इसीलिए कहा है क्योंकि आप अभी तक जितने सवाल यहाँ ऊपर कर रहे थे ना, ये देखो, ये जो सवाल आप ऊपर में कर रहे थे, इसमें दोनों के दोनों नीचे थे मतलब x भी नीचे था, y भी नीचे था, बराबर दोनों नीचे थे। तो अब लेकिन यहाँ पे तुम्हारे पास सिर्फ़ एक ही चीज़ नीचे है, वो है y, x तो पहले से ऊपर है, तो जो चीज़ पहले से ऊपर है, न्यूमरेटर में है, उसको लेट करने की ज़रूरत नहीं है। जो डिनोमिनेटर में है सिर्फ़ उसी को लेट करो, ठीक है, जो डिनोमिनेटर में है सिर्फ़ उसी को लेट करो। तो डिनोमिनेटर में कौन है आपका? Y, तो सिर्फ़ y को लेट करो। तो क्या हो जाएगा कि let one upon y equal to कितना, ये हो जाएगा आपका, मान लेते हैं b। तो अब बताओ इक्वेशन नंबर वन ये आपकी क्या बन गई, इक्वेशन नंबर वन बिकम्स क्या बन रहा है हमारा फोर एक्स वैसे का वैसे क्योंकि वो पहले से न्यूमरेटर में, प्लस सिक्स अपॉन वाई, तो अपॉन वाई है तो उसको लिख देंगे six b equal to fifteen. ये आ गया इक्वेशन नंबर थ्री। वैसे ही जो तुम्हारी इक्वेशन नंबर टू थी, इक्वेशन नंबर टू भी कन्वर्ट हो जाएगी। तो इक्वेशन नंबर टू आपकी कन्वर्ट होके क्या बनेगी, six x minus eight upon y, तो एट अपॉन वाई को eight b equal to fourteen, ये आ गया इक्वेशन नंबर चार। ठीक है, अब क्या इन इक्वेशन को सॉल्व किया जा सकता है क्या? नहीं, सॉल्व नहीं कर सकते क्योंकि तुम देखो ये यहाँ सिक्स है, यहाँ एट है, यहाँ फोर है और ये सिक्स है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अब तुम इसके आगे सॉल्व कर लोगे। आप चाहो तो सब्सटीट्यूशन से करो या चाहो तो एलिमिनेशन से करो, बट टाइप टू यहाँ अप्लाई कर सकते हो क्या? नहीं, यहाँ टाइप टू अप्लाई नहीं कर सकते। क्यों अप्लाई नहीं कर सकते? यहाँ पे सिक्स इंटरचेंज तो हुआ है, लेकिन देखो ना यहाँ फोर और यहाँ एट है। टाइप टू के लिए दोनों तरफ इंटरचेंज होना ज़रूरी है, ठीक है। अब इसको तुम आगे सॉल्व कर लेना। मैं इस चीज़ का आंसर तुम्हारे साथ शेयर कर लेती हूँ ताकि तुम्हें पता चल जाए कि तुम्हारा द्वारा निकाला हुआ आंसर, ठीक है, सही है कि सही नहीं है। ओके, तो यहाँ से x की वैल्यू निकल कर आएगी थ्री, और उसके बाद यहाँ से तुम्हारा जो आ, क्या कहते हैं y की वैल्यू है वो निकल कर आएगी टू। चेक कर लेना, ये आंसर आएगा। अगर नहीं आए तो मुझे डाउट बताना, मैं क्लियर कर दूंगी वाली चीज़, ठीक है। अभी इसी में देखो एक इलस्ट्रेशन नंबर मैं चार लेती हूँ। इलस्ट्रेशन नंबर चार अगेन मैं पूरा सॉल्व करके नहीं दिखाऊंगी, ठीक है, क्योंकि उसमें पूरा सॉल्व करने लायक देखो कोई चीज़ है ही नहीं। सिर्फ मैं कंसेप्ट सिखा के दे रही हूँ, उस चीज़ को ध्यान से देखना। मैंने इक्वेशन लिख कर दी है eight v minus three u equal to five u v, फिर यहाँ लिख दिया है six v minus five u equal to minus two u v. तो तुम्हें ऐसा लगेगा अरे ये तो कोई नया टाइप है मैडम करके, तो ये कोई नया टाइप नहीं है, ये भी टाइप नंबर थ्री ही है। जब इस टाइप के सवाल आ जाए जहाँ पे आपको ये मल्टीप्लिकेशन वाला पैटर्न दिखे, तो क्या करना, इस यूवी को उठाकर, इस यूवी को उठाकर इधर डिवाइड में ले आओ। ये दोनों के डिवाइड में आएगा, एट वाले के डिवाइड में भी आएगा और थ्री you के डिवाइड में भी आएगा, और वहां से तो यूवी हट चुका है, छोड़ दो उसको। तो अब देखो ऊपर का वी नीचे का वी गया तो क्या आ गया एट अपॉन यू, ऊपर का यू नीचे का यू गया तो ऊपर में क्या मतलब क्या आ गया three upon v equal to five. क्या इस चीज़ को तुम सॉल्व नहीं कर सकते? कैसे? अभी तो हमने सीखा है इसी वीडियो में लेट करके, है ना। और वैसे ही इस इक्वेशन को कैसे कन्वर्ट करोगे, इस यूवी को दोनों के डिवाइड में ले आओ, तो सिक्स वी अपॉन में u v minus five u upon में u v equal to minus two. तो देखो यू यू गया, वी वी गया, तो ये चीज क्या हो जाएगी six upon u minus five upon v to minus two. अब इन दोनों इक्वेशंस को तुम क्या कर सकते हो, ऐसा लिख सकते हो कि let one upon u equal to आपका a and one upon v equal to आपका बी। तो ये चीज क्या हो गई, eight a minus three b equal to five, फिर यहाँ आ गया six a minus five b equal to minus two. जब सॉल्व कर लोगे तो ए और बी आ जाएगा, ए और बी का फिर रेसिप्रोकल कर दोगे तो यू और वी आ जाएगा, ठीक है। तो जब तुम्हें इस तरीके का फॉर्मेट दिखे तो उसमें कोई घबराने की सिचुएशन नहीं है। आपको क्या करना है, उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है बताओ। तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त आपको अगेन वही पैटर्न फॉलो करना है जो हम लोगों ने अभी प्रीवियसली क्वेश्चंस में किया था, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अब इस टाइप का सवाल अगर आएगा तो उसके साथ टैकल कर लोगे बिना किसी गड़बड़ी के।
ठीक है? तो यहाँ पे मैं अभी आज टाइप टू वाली चीज़ होने के बाद टाइप थ्री हमने किया। फिर अब मैं इसको यहीं पे ओवर करती हूँ, इसे सॉल्व कर लेना यू और वी. फिर कुछ होमवर्क दे देती हूँ टाइप थ्री से रिलेटेड। जो तुम्हारी एक्सरसाइज वन है ना टेक्स्ट बुक की, वो पूरी की पूरी टाइप वन और टाइप टू के सवालों के जैसे सवालों से ही रिलेटेड है। फिर उसके बाद उन्होंने इस टाइप के टाइप थ्री वाले सवालों के लिए एक अलग से एक्सरसाइज बनाई है, फोर्थ एक्सरसाइज। तो जो तुम्हारे पास एक्सरसाइज फोर है, उस एक्सरसाइज फोर से मैं सवाल दे रही हूँ। ये वाला सवाल कर लेना, two upon x minus three upon y equal to fifteen and eight upon x plus five upon y equal to seventy seven. कर लोगे? ये टाइप थ्री में सिखाया है, ठीक है। तो ये बुक में तुम्हें एक्सरसाइज नंबर फोर में मिलेगी ये वाली चीज़, ठीक है। तो हमने ये वाला पार्ट कंप्लीट किया। इसके अलावा भी क्वेश्चन है उसमें, बट वो वाले टाइप्स हमने अभी तक कवर नहीं किए हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग उसको अभी टच नहीं कर रहे हैं। हाँ, फिर मैं कुछ सवाल तुम्हें प्रॉब्लम सेट से दे देती हूँ। प्रॉब्लम सेट अगर खोलोगे तो प्रॉब्लम सेट में जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उस क्वेश्चन नंबर सिक्स में वहाँ पे एक सब क्वेश्चन है फर्स्ट, वो आप कर सकते हो two upon x plus two upon three y equal to one by six, और उसके बाद three upon x plus two upon y equal to zero. ये एक सवाल, ठीक है, ये बन जाएगा तुम लोगों से, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं होगी, फटाफट कर लेना इस चीज़ को। और वैसे ही एक और है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, उसी में seven x minus two y upon में x y equal to five, और फिर दिया है eight x plus seven y upon में x y equal to fifteen. इसे कर लेना। अब इसमें घबराओ मत कि इसको कैसे करेंगे। ये देखो, ये ऐसा ही सवाल है, हम लोग यहाँ पे यूवी को डिवाइड में लाए थे ना, तो यहाँ पे उसने ऑलरेडी डिवाइड के फॉर्मेट में लिख के दिया है। बस इस एक्स वाई को एक बार इसके नीचे लिख दो, एक बार इसके नीचे लिख दो। तो जब तुम इसके नीचे लिखोगे तो ये चीज़ देखो ऐसी हो जाएगी, ठीक है। ये चीज़ ऊपर का एक्स नीचे का एक्स कट गया, seven upon y minus y y cut गया, तो two upon x equal to five. अब तो कर लोगे ना ये सवाल, इसको तुम कर लेना कन्वर्ट। तो या तो ऐसे भी लिख कर आ सकता है, या तो वो चीज़ ऐसे भी लिख कर आ सकती थी, बट करना वही है, ठीक है। तो इस वाले में आपको कितने सवाल मिल गए, तीन सवाल मिल गए। इससे पहले वाले टाइप टू में दो सवाल मिले थे पाँच, और फर्स्ट वाले में मिले थे टोटल सात। तो इस तरीके से तुम्हारे पास टोटल बारह सवाल हो गए हैं। इन्हें अटेम्प्ट करना, इनका जो होमवर्क है मुझे सेंड करना। अब होमवर्क तुम देखो सेंड किस तरीके से करोगे, पुराने लोगों को तो शायद ये चीज़ आती होगी करके कि एक कैम स्कैनर करके ऐप आता है, उस कैम स्कैनर करके ऐप को डाउनलोड करो, उस कैम स्कैनर ऐप से फ़ोटो खींचो। अब लेकिन जब तुम फ़ोटो खींच रहे होगे तो फ़ोटो खींचने के बाद ना वहाँ पे एक ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन होता है बी डब्ल्यू ऐसा करके होगा। तो तुम उस वाले ऑप्शन से फ़ोटो खींचनी है तुम्हें, ठीक है? क्यों? क्योंकि उससे जो तुम्हारी इमेज आती है ना, पूरी ब्लैक एंड वाइट आती है, बराबर? तो ब्लैक एंड वाइट वाले फॉर्मेट से आपको फ़ोटो खींचनी है। फिर ऐसे करते करते जितना भी तुमने सॉल्यूशन किया है, सबकी फ़ोटो खींच लेना। फिर फ़ोटो खींचने के बाद जैसे ही तुम बटन क्लिक करोगे शेयर तो शेयर के इसमें वहाँ पे आएगा एक फॉर्मेट पीडीएफ तो पीडीएफ पे क्लिक करना और पीडीएफ में क्लिक करने के बाद वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कैसे भेज देना, ठीक है? फिर मैं चेकिंग करके तुम्हें कल या फिर जैसा भी टाइम अरेंज होता है मैं वाला चीज़ भेज दूँगी। क्लियर है ये वाले? और अगर मान लेते किसी ने अलग अलग एक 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 फ़ोटो भेजी है नॉर्मल कैमरे से, तो वो मैं चेक नहीं करूँगी, क्योंकि तुम तो फ़ोटो भेज देते हो, चेकिंग में मुझे दिक्कत आती है, वो काम मैं बिल्कुल अपनी तरफ से एफर्ट्स नहीं डालूंगी। Cam scanner app black and white format में होना चाहिए, शेयर होना चाहिए और पीडीएफ में होना चाहिए। एक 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 फ़ोटो नहीं होनी चाहिए, सारी फ़ोटोज़ एक ही पीडीएफ में, ठीक है? क्लियर? कल हम लोग फिर अगेन पाँच बजे अपना टाइप फोर के साथ स्टार्टिंग करेंगे। आज हम लोग यहाँ पे फिर ओवर करते हैं।